इस सीरीज में हम बात कर रहे हैं कि M.Pharm के अलग अलग सेगमेंट्स में क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं और आपको कैसे इसमें अपने करियर को आगे परस्यू करना चाहिए। तो आज के video में हम बात करने वाले हैं M Pharm in regulatory affairs. Regulatory affairs department particular हर एक इंडस्ट्री में होता है। अगर वो डोमेस्टिक लेवल पे भी होता है और अगर वो इंटरनेशनली डील कर रहे हैं तो फिर तो उनको उनके पास होता ही होता है वो डिपार्टमेंट। आप Regulatory Affairs डिपार्टमेंट फार्मास्यूटिकल्स में भी आप जा सकते हैं, मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्री में भी जा सकते हैं, या फिर कॉस्मेटिक इंडस्ट्री उसमें भी जा सकते हैं, न्यूट्रास्यूटिकल है उसमें भी जा सकते हैं। तो इंडस्ट्रीज आपके लिए हैं ज़्यादा। इस सेगमेंट में जॉब अपॉर्चुनिटीज तो थोड़ी नैरो हो जाती है, बट जॉब प्रोफाइल क्वालिटी जो है वो काफ़ी बेहतर है। यहाँ पर आपकी जो जॉब प्रोफाइल होगी टोटल वाइट कॉलर जॉब है, जहाँ पर आपको डिफरेंट कंट्रीज के अथॉरिटीज से डील करना, अपने ही कंट्रीज के अथॉरिटीज से डील करना, कंपनी के मैनेजमेंट से डील करना, मतलब आपको जो जो कुछ भी डील करना हो टॉप टॉप डील करना है। ठीक है, आप लोगों के जो अलग अलग डिपार्टमेंट के टॉप लोग हैं उनसे आप डील कर रहे हैं, उनको बता रहे हैं कि आपको ये करना है, ये करना है, ये करना है, जो भी मेरी रिक्वायरमेंट है आप फुलफिल कीजिए, है ना। आपको पहले पता होना चाहिए Regulatory Affairs का डिपार्टमेंट का काम क्या होता है। जैसे कोई कंपनी है वो इंडिया में भी है उसका प्लांट, और वो यूएस में भी अपने प्रोडक्ट को सेल कर रही है, यूके में भी सेल कर रही है, साउथ अफ्रीका में भी सेल कर रही है, ऑस्ट्रेलिया में भी सेल कर रही है, या फिर उसको करना है सेल। तो इतनी सारी कंट्रीज हैं, सबके अथॉरिटीज अलग अलग हैं, वहाँ पर लीगल रिक्वायरमेंट्स बहुत सारे अलग अलग होते हैं। तो वो सारी चीज़ों को संभालना, वो सारी चीज़ों को मैनेज करना Regulatory Affairs डिपार्टमेंट का काम है। तो जो भी रिक्वायरमेंट होती है within company, with all departments और internationally with all regulatory authorities और गवर्नमेंट अथॉरिटीज, ये सारे डील करना Regulatory Affairs का काम है। तो इसमें आप जब इन्फॉर्म करेंगे तो आपको जो उसमें टेक्निकल डॉक्यूमेंट्स बहुत सारे होंगे वो, या फिर आपको जो कंपनी के प्रोसेस के बारे में, मेथड्स के बारे में, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। Because आप और टॉप लेवल पे लोगों से डील कर रहे हैं तो अब तक आपको जब तक हर चीज़ों के बारे में पता नहीं होगा आप कॉन्फिडेंटली डील नहीं कर सकते। तो इस डिपार्टमेंट में काम करने के लिए दो चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट, वो आपका कम्युनिकेशन स्किल, आपकी लैंग्वेज पे कमांड अच्छी होनी चाहिए, एंड आपकी टेक्निकल जो नॉलेज है वो अच्छी होनी चाहिए। टेक्निकल नॉलेज हर एक सेगमेंट के लिए अच्छी होनी चाहिए, बट हम किसी भी चीज़ में ना एक एक अंडरलाइन करके बोलते हैं, हाँ ये इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी कम्युनिकेशन स्किल Regulatory Affairs में नंबर वन पे है, बोल्ड में अंडरलाइन अच्छा होना ही होना चाहिए। और जो टेक्निकल आपके सब्जेक्ट के बारे में, प्रोसेस के बारे में, मेथड्स के बारे में, पॉलिसीज के बारे में, जो भी गाइडलाइंस होते हैं उनके बारे में, वो तो आपको पता होना ही चाहिए, क्योंकि आप वही सब मैनेज कर रहे हैं। आप लॉ, एक तरह से लॉ कंसल्टेंट हैं, जो पॉलिसी कंसल्टेंट हैं, आप सब चीज़ों के बारे में तो आपको वो पता ही होगा तो कैसे किसको क्या करना है। तो इसमें भी अगर M.Pharm आप करना चाह रहे हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि इसमें आप M.Pharm तभी करें जब आपको पता हो कि आपका कम्युनिकेशन बहुत अच्छा है। अगर आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छी नहीं है तो या तो पहले आप कम्युनिकेशन स्किल अच्छी कर लीजिए, या फिर आप प्लान करिए कि साथ साथ में M.Pharm के आप अपनी कम्युनिकेशन, अपनी लैंग्वेज को और बेहतर करेंगे, because वो फर्स्ट रिक्वायरमेंट है इस जॉब के लिए। फिर अगर आपने आपको सही तरीके से आप डेवलप करते हैं तो definitely this is the one of the best job in pharma industry. Thank you very much.